हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करेंगे वेस्ट इंडीज़ और बांग्लादेश के बीच में जो थर्ड टी ट्वेंटी का मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, आपको इस वीडियो में फुल इन्फॉर्मेशन और गाइडेंस शेयर कर दी जाएगी जिससे आप खुद से अपनी टीम बना पाएंगे, वो भी कॉन्फिडेंस के साथ। और एक चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है कि अगर आपको इस वीडियो के बाद जो भी इस मैच से रिलेटेड न्यूज़ आता है और आफ्टर टॉस की जो भी अपडेट आती है प्लेइंग इलेवन से लेके फाइनल टीम्स तक, एवरीथिंग हम टेलीग्राम पे शेयर कर देते हैं फ्री में। तो आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं बिल्कुल फ्री में। कैसे? आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जाइए और जुड़ जाइए। ये जो पिच है ये पिच चेंज हुआ है, ये थर्ड टी ट्वेंटी है। ये जो गया, ये जो स्टेडियम है वो गयाना का है। और जो गयाना का ओवरऑल अगर आप बात करेंगे तो देखो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की अगर हम बात करें, सात मुकाबले खेले गए, चार मुकाबले चेजिंग करने वाली टीम जीती है जिसमें से, और ओवरऑल फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 146 का है। डोमेस्टिकली ओवरऑल मतलब जो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 141 का है। ये एक डिसेंट विकेट है, बैलेंस्ड विकेट है ओवरऑल, ठीक है। और यहाँ पे जो भी मैचेस खेले जाते हैं मैंने आपको पहले ही बताया, सिमिलर टू एशियन कंडीशन रहता है, जो भी आ, मतलब कैरेबियन की थोड़ी बहुत पिचेज रहती है, मतलब पूरा सेम नहीं रहता है लेकिन फिर भी सिमिलर तो रहता ही है, ठीक है। रिसेंट मैचेस यहाँ पे खेले गए दो मुकाबले अगर आप वो देखेंगे तो वेस्ट इंडीज़ और इंडिया के बीच में यहाँ पे हाई स्कोरिंग नहीं हुआ था, यहाँ पे भी हाई स्कोरिंग नहीं हुआ था। लेकिन बैलेंस्ड विकेट पे यदि कभी भी बल्लेबाज अच्छा खेलता है तो थोड़ा बहुत ठीक ठाक स्कोर बन सकता है, ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखना। और अगर स्पिनर और पेसर्स की रेशियो की बात करें तो, तो दोनों मैच का भी मैंने आपको दिखाया, उसमें अगर आप देखेंगे तो स्पिनर्स को सिर्फ तीन और पेसर्स को सोलह विकेट मिला था। लेकिन जो विकेट टेकिंग स्पिनर्स है उनको आपको अपनी टीम में कंसिडर करके चलना है। उसके बाद हेड टू हेड रिकॉर्ड आप देख सकते हैं, ये ओवरऑल ये मैं आपको हर मैच में दिखाता हूँ। उसके बाद दोनों टीम का playing eleven, sorry batting bowling style देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इन कितने लेफ्ट हैंडर है कितने राइट हैंडर है वो आप यहाँ पे इजीली देख सकते हैं। इसके अलावा वेस्ट इंडीज़ का प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन देखते हैं with recent score. Brandon King ने 57 का स्कोरिंग किया था, काइल मेयर 17। जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं उनके नाम के आगे मैंने पी का निशान लगा दिया है, जैसे काइल मेयर, सामरा ब्रुक्स, उसके बाद Nicholas Pooran, Powell, Seifert. Shamarh Brooks की जगह आप ब्रेंडन किंग को भी पी मतलब इंपॉर्टेंट समझ सकते हैं। उसके बाद रोमारियो सेफर्ट एंड मकॉय, ठीक है। इवन यहाँ पे हेडन वॉल्स जूनियर कीमो पॉल का ओवर कट गया था, अदरवाइज ये एक विकेट टेकिंग बॉलर है, इनका ओवर कट गया था इसलिए मैंने इनके नाम के आगे पी का निशान नहीं लगाया। अब इनके जो ओपन बॉलर हैं वो है मकॉय, अकील हुसैन, स्मिथ। डेथ में भी इनके पास ओबे मकॉय, रोमारियो सेफर्ट के ज़्यादा चांसेस, ओडेन स्मिथ भी एक आध ओवर लेके आ सकते हैं। इनके जो अच्छे खासे ओवर डालते हैं देखो Akeal Hosein, Romario Shepherd, Obed McCoy, ये लोग ठीक ठाक ओवर डालते हैं। उसके बाद चांसेस रहते हैं कि यहाँ पे हेडन वॉल से डालें और ओडेन स्मिथ और कीमो पॉल शेयर कर सकते हैं। इवन हेडन वॉल्स अगर महंगे साबित होते हैं तो फिर ये भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। वैसे कीमो पॉल अगर पूरे चार ओवर डालते हैं तो वो एक ठीक ऑप्शन रहता है, बट अभी ओवर्स उनके कट रहे हैं। अब इनके टीम के प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हैं, क्योंकि हम पहले वाले वीडियोज़ में ऑलरेडी इनके स्टैट्स के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, तो बस आप नोटिस करते हुए चलिएगा। जैसे कि मैंने निकोलस पूरन के नाम के आगे आप पी का निशान देख रहे होंगे, इसका मतलब ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है और इनके स्टैट्स अच्छे हैं। तो मैंने आपको साइन लगा दिया है और जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पे हम हर एक प्लेयर के बारे में देखेंगे, समझेंगे, ठीक है। तो अभी बस आप नोटि नोटिस करते हुए चलना कौन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे काइले मेयर्स इंपॉर्टेंट है, रोमन पॉवेल इंपॉर्टेंट है, ब्रेंडन किंग आपने देखा लास्ट मैच में अच्छा स्कोरिंग किया। उसके बाद रोमारियो सेफर्ट, कीमो पॉल यदि खेल अगर पूरे चार ओवर डालने के चांसेस रहेंगे तो। उसके बाद अलजारी जोसेफ खेल नहीं रहे लेकिन ओबिद मकोई खेल रहे हैं, तो ये लोग इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए जुड़ जाइए। बांग्लादेश की टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर अनामुल हक, लिटन दास, साकिब अल हसन, मोहम्मदुल्लाह, मुस्ताफिजुर रहमान, शरीफुल इस्लाम, ये लोग इंपॉर्टेंट है। इवन मेहदी हसन को भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। लास्ट मैचेस के स्कोर्स आप इनके नाम के आगे देख सकते हैं। अब इनके जो इम्पोर्ट जो ओपन बॉलर है और डेथ बॉलर है वो है मुस्ताफिजुर रहमान, और इनमें से कोई भी है तास्किन अहमद आ सकते हैं, और डेथ में रहमान और शरीफुल इस्लाम है, तास्किन अहमद सत्रह ओवर लेके आ सकते हैं। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर डालते हैं वो है तास्किन, मेहदी हसन, मुस्ताफिजुर, साकिब और शरीफुल इस्लाम। अब इनमें से कोई एक ओवर महंगा साबित होता है, जैसे लास्ट मैच में तास्किन हुए थे तो वो मुसद्दक हुसैन के साथ शेयर कर सकते हैं, या कोई भी महंगा साबित होता है तो, ठीक है। अदरवाइज ज़्यादा चांसेस उन्हीं पाँच के हैं, मुसद्दक हुसैन को छोड़ दिया जाए तो। इनके टीम के आप प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हैं, कोई न्यू प्लेयर खेलेगा तो आपका आपको आप उसका स्टैट्स यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि आफ्टर टॉस की जो भी जो भी न्यू प्लेयर्स आते हैं वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करके आपको मतलब ऑलरेडी बता चुके बता देते हैं, और बाद में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो आपका उसका स्टैट्स ऑलरेडी यहाँ पे मिल जाता है, या फिर आप टेलीग्राम से जुड़े हैं तो मैं वहाँ पे भी आपको शेयर कर देता हूँ आफ्टर टॉस, ठीक है। इनके बॉलिंग सेक्शन का स्टैट्स है, नासुम अहमद अगर खेलते तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। ये हेड टू हेड स्टैट्स है, मैंने आपको पिछले वीडियोज़ में भी दिखाया है, सेम है। बाकी जो ये लोग दो मैच खेले हैं तो, तो, तो जो मैंने इनका ऊपर आपको playing eleven with recent score दिखाया था वही हेड टू हेड भी है और वेन्यू भी है, क्योंकि वो रिसेंट है, ठीक है। और सॉरी वेन्यू नहीं है, वो हेड टू हेड है, और उसमें जो वो वाला है इसमें ऐड नहीं है क्योंकि ये सीरीज़ से पहले का हेड टू हेड रिकॉर्ड है, ठीक है। तो ध्यान देना। इसके अलावा कुछ भी चेंज होता है मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। ये थोड़ा सा प्लेयर बैटल है, अगर वैसे कुछ खास नहीं है, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। मैं ये पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, इसमें से कुछ खास कंक्लूजन निकलता नहीं है, बट फिर भी अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हैं। जैसे कि पॉवेल को रहमान ने पंद्रह गेंद में तीन बार आउट किया है, इस तरीके से आप देख सकते हैं, ठीक है। आ, कोई खास है नहीं, ठीक है, ये प्लेयर बैटल, इसलिए मैंने आपको सिर्फ ऐसे ही बोला कि आप देख सकते हैं यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो, ठीक है। इसके अलावा जो वो यही चीज़ जो स्मॉल लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन कौन है, यहाँ पे साकिब, पूरन और डेथ बॉलर्स में सेफर्ड भी आ जाते हैं। डेथ में आप सॉरी ग्रैंड लीग में आप Shepherd, Liton Das, Kyle Mayers, Rovman Powell first batting में बना सकते हैं। एस एल ट्रम्पिक्स, अनामुल हक, Odean Smith, Shoriful Islam first bowling में, और जी एल ट्रम्पिक्स में सरियार को छोड़ के बाकी आप इनको ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं टीम प्रीव्यू की तरफ। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपके पास दो ऑप्शन है, निकोलस पूरन और लिटन दास, जिसमें से डेवन थॉमस नहीं खेल रहे थे तो निकोलस पूरन ही विकेट कीपिंग कर रहे थे।
ठीक है। तो निकोलस पूरन आपके लिए यहाँ पे मस्ट पिक होते हैं। लास्ट मैच में थर्टी प्लस का स्कोरिंग भी किया था। लिटन दास का फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है, लेकिन ये अटैकिंग बल्लेबाज है, कभी भी बड़ी पारी आ सकती है इनके बल्ले से। और इनके लिए जो विकेट कीपिंग कर रहे हैं वो है नूरुल हसन, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान देते हुए मैंने अभी लिटन दास को नहीं लिया है, लेकिन लिटन दास एक स्मॉल लीग के अच्छे ऑप्शन रहेंगे। बैटिंग सेक्शन से बात करें, ब्रेंडन किंग ने अच्छी पारी खेली, लेकिन देखो इन पे भरोसा करना कि ये कंसिस्टेंट अच्छी पारी खेलेंगे थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि रिसेंट के कुछ सालों में इन्होंने एक अच्छी पारी खेली है, फिर तीन चार पारी ये फ्लॉप रहते हैं, फिर खेलते हैं, लेकिन फिर भी अभी इन्होंने अच्छी पारी खेली, कॉन्फिडेंस बूस्ट हुआ होगा और चेजिंग में आप इनको कंसिडर कर सकते हो। फर्स्ट बैटिंग में यदि आपको छोड़ने का रिस्क लेना है तो आप ले सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच में जो स्कोरिंग किया स्मॉल लीग में छोड़ना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। बट जो इनका नेचर है वही है कि इतने कंसिस्टेंट रहते नहीं है ये। उसके बाद काइले मेयर्स, ये थोड़े से टैलेंटेड बल्लेबाज हैं, लेकिन अभी इनका सिलेक्शन गिर गया है ब्रेंडन किंग के ओवर, क्योंकि अभी जब आप फर्स्ट मैच का इनका जाके देखेंगे जिसमें कि काइले मेयर्स का सिलेक्शन बहुत ज़्यादा था in compare to Brandon King, ठीक है। लेकिन काइले मेयर्स ज़्यादा टैलेंटेड बल्लेबाज है ब्रेंडन किंग के मुकाबले, हाईली टैलेंटेड है, बस इनका स्कोरिंग फर्स्ट मैच में नहीं हुआ है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सेकंड मैच में कंफर्म ये स्कोरिंग करेंगे, बट चांसेस रहते हैं क्योंकि ये टेक्निकल बल्लेबाज है, कभी भी बड़ा पारी आ सकता है इनके बल्ले से, क्वालिटी प्लेयर है। बात आती है मुसद्दक हुसैन, काफ़ी नीचे आते हैं, बॉलिंग करने का कंफर्म नहीं रहता है। लास्ट मैच में भले एक ओवर डाला था, तास्किन अहमद महंगे साबित हो गए थे तो एक विकेट भी लेके चले गए थे, लेकिन बल्लेबाजी आने के चांसेस कम रहते हैं, काफ़ी नीचे खेलते हैं डोमेस्टिकली तो फिर भी ठीक ठाक खेलते हैं क्योंकि अच्छी हिटिंग कर लेते हैं, बट यहाँ पे बल्लेबाजी आने के चांसेस कम रहेंगे, स्मॉल लीग के उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे कुल मिला के। पॉवेल, यदि इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करेगी तो मैं कहूँगा पॉवेल को ही लेके चलना। लास्ट मैच में भी मैंने यही कहा था और इन्होंने फर्स्ट बल्लेबाजी में आके काफ़ी अच्छी हिटिंग की थी। इवन सेकंड बल्लेबाजी में भी अगर इनका विकेट जल्दी गिर जाता है और इनको रन ज़्यादा चाहिए और कम गेंदें तो भी पॉवेल का जलवा आप देख सकते हैं। लेकिन चेजिंग में ऐसा भी हो सकता है कि ये लोग को उतना बड़ा स्कोर ना मिले तो पॉवेल को उतनी ज़्यादा बैटिंग करने को ना मिले, तो उस सिचुएशन में आप सामारा ब्रुक्स को कंसिडर कर सकते हो चेजिंग में इन प्लेस ऑफ पॉवेल, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। इसके अलावा अगर आपको सामारा ब्रुक्स फिर भी चाहिए, आप ट्रम्प पिक के तौर पे यूज़ करना चाहते हो तो ब्रेंडन किंग या काइले मेयर्स में से किसी एक के जगह पे ले सकते हैं यदि वेस्ट इंडीज़ की टीम फर्स्ट बल्लेबाजी कर रही है तब, ठीक है। आफिफ हुसैन को मैंने लिया हुआ है, आप आफिफ हुसैन की जगह पे आप जो है लिटन दास को ले सकते हो। देखो आफिफ हुसैन एक टेक्निकल बल्लेबाज है और टैलेंटेड बल्लेबाज है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है आफिफ हुसैन के बारे में कि ये नीचे आते हैं लेकिन ये स्कोरिंग करके जाते हैं। इनका रिसेंट सीरीज जाके देखो बांग्लादेश सॉरी अफगानिस्तान के अगेंस्ट, वहाँ पे भी स्कोरिंग किया। उससे पहले डोमेस्टिकली जो बीपीएल चल रहा था उसमें भी इन्होंने लगातार स्कोरिंग किया, तो फॉर्म इनका ठीक है, इस वजह से मैंने इनको कंसीडर किया over Liton Das. Liton Das recently थोड़े इनकन्सिस्टेंट रहे हैं, लेकिन हाँ लिटन दास को ज़्यादा मौका मिलेगा। तो अगर लिटन दास की टीम चेज कर रही है यानी बांग्लादेश की टीम चेज कर रही है तब आप आफिफ आफिफ हुसैन के जगह पे लिटन दास को कंसिडर कर सकते हो। अभी के लिए आफिफ हुसैन को लिया है। जो लोग थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं एनामल हक को ले सकते हैं। देखो एनामल हक का इंटरनेशनली रिकॉर्ड अच्छा है थर्टी प्लस का एवरेज है, लेकिन अभी रिसेंट जो दो मैच हुए उसमें इन्होंने कुछ खास किया नहीं है। बट इनका जो अभी बीपीएल गया था वो काफ़ी बेहतरीन गया था, जिसकी बदौलत इनका सिलेक्शन भी हुआ था, ठीक है। तो जो लोग थोड़ा रिस्क लेना चाहे इनके ऊपर रिस्क ले सकते हैं अनामुल हक के ऊपर। इसके अलावा Shakib Al Hasan must have pick, one down बल्लेबाजी, तीन से चार ओवर गेंदबाजी। मोहम्मदुल्लाह की गेंदबाजी तो नहीं डाल रही इतनी ज़्यादा, लेकिन अच्छे हिटर हैं, लेकिन अभी फॉर्म गड़बड़ है। अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करे आप रिस्क लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन अभी फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ है तो रिस्क रहेगा। मेहदी हसन एक डिसेंट ऑप्शन रहेंगे क्योंकि तीन से चार ओवर गेंदबाजी प्लस थोड़ी सी बल्लेबाजी कर लेते हैं और कहीं ना कहीं एक विकेट आपको निकाल के दे सकते हैं। तो अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है किस प्लेयर को ले एज ए इलेवंथ प्लेयर या टेंथ प्लेयर, तो आप इनको कंसीडर कर सकते हो। अभी के लिए मैंने ओडेन स्मिथ को लिया है क्योंकि देखो ओडेन स्मिथ दो से तीन ओवर गेंदबाजी प्लस एक ओवर डेथ में भी लेके आ सकते हैं और लास्ट में आके कुछ हिटिंग कर सकते हैं। हालांकि उतने विकेट टेकिंग नेचर के नहीं है, ठीक है, लेकिन अभी के लिए मैंने बैटिंग एडवांटेज को देखते हुए इनको लिया है। हो सकता है कि मैं यहाँ पे मेहदी हसन को भी कंसीडर कर जाऊँ अगर इनकी टीम इनको मतलब एज आ बहुत नीचे भेज रही है तो। अब बांग्लादेश की टीम पहले बैटिंग कर रही है तो मैं फिर यहाँ पे मेहदी हसन को मेहदी हसन को ले सकता हूँ क्योंकि फिर सेकंड इनिंग में बॉलिंग भी करेंगे वो स्पिन, और सेकंड इनिंग में स्पिन थोड़ी सी ज़्यादा घातक साबित हो सकती है, ठीक है, क्योंकि ये पिच ऐसी ही होती है। इसके अलावा कीमो पॉल देखो ये अच्छे ऑप्शन है अगर पूरे चार ओवर डाले तो, विकेट टेकिंग गेंदबाज है, चार ओवर डाले तो, बस यही दिक्कत है चार ओवर नहीं डाल रहे, लेकिन मिनी जीएल में ज़रूर ट्राई करते रहना, क्या पता किसी मैच में चार ओवर मिल जाए। उसके बाद आर सेफर्ट विकेट टेकिंग गेंदबाज है, ठीक है, और ये थोड़ा सा रन्स भी बना लेते हैं, तो ये हिसाब से अगर आप देखेंगे एक मस्ट have pick रहेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की डेथ में भी आते हैं और अभी लास्ट दो मैचेज में बेहतरीन परफॉर्मेंस भी किया है, तो एक मस्ट have pick रहेंगे। इवन कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी लोग देख रहे हैं। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा हम आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। यहाँ पे आप देखो हर एक प्लेयर का सिलेक्शन जो किया जा रहा है उसका रीज़न दिया जा रहा है। अगर आपको वो रीज़न सेटिस्फाइड लग रहा है तो ही आप टीम कॉपी करें, अदरवाइज़ मेरा सजेशन तो यही रहता है कि टीम कॉपी करने की कोशिश ना करें, क्योंकि आपको जो पीछे डेटा दिखाया जा रहा है और इतनी लंबी वीडियो में बताया जा रहा है एनालिसिस करके हर एक प्लेयर के बारे में, अगर आप खुद की टीम बनाएंगे और अगर आप सॉरी अगर आप खुद की टीम उसके बाद भी नहीं बना रहे हैं तो वीडियो देखने का फ़ायदा नहीं है आपका, फिर आप टीम ही कॉपी करने आ रहे हैं। और अगर आपको उतना डाटा देखने के बाद प्लस एनालिसिस देखने के बाद आपको, मैं इतना तो कह रहा हूँ, आप कॉन्फिडेंस के साथ अपनी टीम बना पाएंगे विदाउट स्किप किए अगर आपने वीडियो देखा होगा तो। और आप सीखेंगे, यदि आप हारेंगे भी तो उस हार से आप सीखेंगे, लेकिन कॉपी करके अगर आप जीत भी रहे ना तो आपको फिर सीखने नहीं मिलेगा, आपने को पता ही नहीं है किस प्लेयर को क्यों लिया जा रहा है क्यों छोड़ा जा रहा है, तो फिर आपको सीखने को कहाँ से मिलेगा, ठीक है। तो वो चीज़ मेरा हमेशा से इंटेंशन रहता है जो मैं आपको हमेशा हर वीडियो में बोलता हूँ, तो ये चीज़ ध्यान रखना। मुस्ताफिजुर रहमान विकेट टेकिंग गेंदबाज है, हालांकि अभी तक उतना अच्छा परफॉर्मेंस आया नहीं है इनके बॉल से, लेकिन अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बल्ले गेंदबाजी करे तो ये डेथ में आएंगे, विकेट निकालने की क्षमता रहती है, वेरिएशंस भी है, स्विंग भी है इनके पास। उसके बाद अल्जारी जोसेफ खेल नहीं रहे, खेलेंगे तो ठीक ठाक पिक रहेंगे।
उबैद मकोई विकेट टेकिंग गेंदबाज है और अभी रिसेंट फॉर्म भी इनका अच्छा चल रहा है। फर्स्ट गेंदबाजी में तो ये डेथ में आएंगे, स्लोअर वंस का अच्छा प्रयोग करते हैं, वेरिएशंस अच्छी खासी है इनके पास, जिसकी वजह से इनको विकेट मिलने के चांसेस और बढ़ जाते हैं। तास्किन अहमद एक एवरेज बॉलर ही रहेंगे, उतने विकेट टेकिंग गेंदबाज के नहीं, विकेट टेकिंग गेंदबाज नहीं है। इनके पास पेस ज़रूर है लेकिन वो मतलब लाइन लेंथ से कभी भी चूक जाते हैं, तो मैं इतना ज़्यादा अच्छा ऑप्शन नहीं कहूँगा। अकील हुसैन एक ठीक ठाक ऑप्शन देंगे, ठीक मतलब ऑन एन एवरेज एक विकेट निकाल के दे सकते हैं, थोड़ा रन्स भी ये बना सकते हैं। तो अगर वेस्ट इंडीज़ की टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग कर रही है तो आप अकील हुसैन या हेडन वॉल्स में से किसी को कंसीडर करना चाहो तो कर सकते हो। मैंने अभी के लिए शरीफुल इस्लाम को लिया है। अगर ये बांग्लादेश की टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी डालेगी तो ये डेथ में आएंगे और विकेट टेकिंग गेंदबाज है। और एक चीज़ और है कि अगर यहाँ पे बांग्लादेश की टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी कर रही है और नासुम अहमद खेल रहे हैं तो आप इनको कंसिडर कर सकते हो। इसके अलावा नीचे कोई खास ऑप्शन है नहीं। गाइस जो अभी के लिए टीम बन रही है कुछ इस प्रकार से, जहाँ पे कप्तान मैंने शकीब को बनाया हुआ है, वाइस कप्तान पूरन को। अगर यहाँ से वेस्ट इंडीज़ की टीम पहले बॉलिंग करती है तो आप लोग मकॉय को वीसी बना सकते हो। और जो मैंने आपको बोला कि अगर आपको यहाँ पे सामरा ब्रुक्स चाहिए तो उनकी टीम अगर चेज़ कर रही है तो पॉवेल की जगह पे ले सकते हो। और अगर उनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी कर रही है और तो भी आपको सामरा ब्रुक्स चाहिए ट्रम्प पिक के तौर पे, तब आप मेयर्स या ब्रेंडन किंग में से किसी एक के जगह पे ले सकते हो। और आफिफ हुसैन के जगह पे आपको कब लिटन दास को या एनामुल हक को लेना है, ये भी मैंने आपको सब एक्सप्लेन किया। होप करता हूँ आपने वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा होगा। अगर आपने कुछ भी सीखा, एक वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और फाइनल अपडेट हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे देंगे, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दे दिया। तो जल्दी से जाइए, जुड़ जाइए। थैंक यू सो मच दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।